नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे आ गया हूं आप लोग के सामने लेकर के कुछ ऐसी खबरें जिसे बताना हमारे लिए इम्पोर्टेंट था और आपके लिए जानना उससे ज़्यादा कहीं इम्पोर्टेंट था। तो आज जान लेंगे, आप लोग पीछे हमारे देख रहे होंगे CTET CERTIFICATE डाउनलोड कैसे करें। कुछ हमारे ऐसे साथी थे, कुछ ऐसे हमारे मित्र जिन्हों को जिनको थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही थी कि सर कैसे इसको हम डाउनलोड करें और हमें प्रमाण पत्र या अंक पत्र नहीं मिल रहा है। तो ऐसे लोगों के जवाब देने के लिए हम आ गए हैं आपके अपने भारत प्रेप के टीचिंग यूट्यूब चैनल पर। अब ये बात ऐसे पे आके अटक गई कि कुछ लोग को ये कन्फ्यूज़न था कि जो पहली बार दिए हैं सीटेट, कुछ लोगों को ऐसा कन्फ्यूज़न था कि ये बाई पोस्ट आएगा, है ना, पोस्टल एड्रेस पर। तो इसके बारे में हम जानने के लिए और बताने के लिए आप लोग के सामने आ गया हूँ। देखिए, CTET CERTIFICATE जो है ये, ये सही बात तो यही है कि इसको पोस्टल एड्रेस पे ही, है ना, सीटेट द्वारा भेजा जाता जा रहा था, लेकिन कुछ समय बाद ये मतलब डिजिटलाइजेशन के ज़माने में इसको डिजिटल कर दिया गया। अब इसके लिए एक ऐसा ऐप है जिनको हम आपको अभी बताएंगे कि वो ऐसा ऐप है जिसको आप यूज करके यहाँ से सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लेंगे। आप देखिए डाउनलोड करने का क्या तरीका होगा ये तो हम सबसे पहले आपको बताएंगे, फटाफट हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आपको जाना है प्ले स्टोर पर, गूगल के अपने जो भी है प्ले स्टोर पर आप जाएंगे। प्ले स्टोर पर अपने मोबाइल के जा करके आपको डिजी लॉकर डाउनलोड करना है। क्या करना है, डिजी लॉकर ऐप को डाउनलोड कर लेना है। अब जैसे ही आप डिजी लॉकर डाउनलोड करोगे आपको एक ऐसा पेज दिखाई देगा, ठीक है, किस तरीके का, इस तरीके का आपको पे, पेज दिखाई देगा। अब इसमें मोबाइल नंबर या आधार नंबर आपको बताना है, ठीक है, या आपके पास कोई अकाउंट नहीं है तो आपको साइन अप पहले करके आपको रजिस्टर करना होगा, फिर जिस मोबाइल या आधार नंबर से आप किए हैं वो बताइए, या यूजर नेम, और उसके बाद यहाँ पर सिक्योरिटी पिन जो आपको वहाँ जनरेट करने के लिए बताया गया होगा वो, या तो पासवर्ड आप डाल देंगे। चलो ये तो आपका हो गया बेसिक पहला स्टेप हो गया। अब अगर हम इस पहले स्टेप के बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये पहला आपका स्टेप हो गया। अब पहले स्टेप के बाद हम बढ़ते हैं कहाँ, दूसरे स्टेप पर, और दूसरा स्टेप हमारा आ गया। अब जो मोबाइल नंबर आप डालेंगे या आधार कार्ड डालेंगे वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे क्या होगा, एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपको मिलते ही आप वहां पर एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद आप यहां पर सबमिट करेंगे, और सबमिट करने के बाद जैसे ही आप सबमिट किए ऐसे ही इस तरीके का एक आपको पेज दिखाई देगा। उसमें लिखा होगा user name successfully updated, your user name is now active, ठीक है, इस तरीके का आपको एक पेज मिलेगा।
ठीक है, यहाँ तक आप लोग पहुँच चुके हैं। अब इसके बाद की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया में आप जानेंगे फिर आगे आगे हमारा फिर आपको ये एक होम पेज इस तरीके का दिखेगा। अब यहाँ पर आपको करना क्या है कि ये जो आप देख रहे होंगे एक्सप्लोर मोर, ठीक है, एक्सप्लोर मोर पर जब आप जाएंगे, क्लिक करेंगे तो आपको एक लंबा सा पेज खुल के सामने आएगा, वो है इस तरीके का। ठीक है, अब क्या हुआ, अब यहाँ पर आपको इस चीज़ को खुल करके और भी आएगा तो सबसे नीचे जब आप आएंगे, सबसे नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर आपको, आप ध्यान से देंगे, देखेंगे कि यहाँ पर लिखा है कि टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट सर्टिफिकेट या central board of secondary education. दूसरा यहाँ लिखा है टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट मार्कशीट, है ना। आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों, ठीक है, डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाता है। ये सारा काम आपको कहाँ करना है, डिजी लॉकर पे करना है। डिजी लॉकर का आप ऐप गूगल प्ले स्टोर से या फिर जो भी फ़ोन आप यूज करते हैं, विंडोज़ करते हैं, एंड्रॉयड करते हैं या आईफोन करते हैं, वहाँ के स्टोर से जा कर के सबसे पहले आपको डिजी लॉकर डाउनलोड करना होगा। अब यहाँ पर किसी पर भी अगर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ आपका रोल नंबर पूछेगा, ठीक है, रोल नंबर पूछेगा, मोबाइल नंबर पूछेगा। आपका मोबाइल नंबर वही होना चाहिए जो सर्टिफिकेट में आपने डाल रखा है और उसी मोबाइल नंबर से ही इसको साइन इन करेंगे और लॉगिन भी उसके बाद इसी, उसी नंबर से करेंगे। अब यहाँ पर देने के बाद सारी चीज़ें क्या होगा, आपका वो डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म में हो जाएगा। दूसरी चीज़, एक बहुत बड़ी बात हम आपको अच्छी बात बता रहे हैं, उसमें एक और आपको चीज़ देगा ऐसे क्वेश्चंस मार्क करके, ठीक है। ये क्वेश्चंस मार्क आपको करना क्या है, एडोब फोटो रीडर से जो पीडीएफ का होता है उसमें ये डाउनलोड होगा और वहाँ पे आपको करना क्या है, ये जो क्वेश्चंस मार्क है इसको क्या करना है, टिक करवा देना है, ठीक है। ये डिजिटली शाइन वेरीफाई करता है, ठीक है। तो इस तरीके का हो जाएगा। फिर आपको इसको कलर प्रिंट आउट ले करके और आजीवन के लिए बिल्कुल रख लेना है। और अभी जो हाल ही में 2022 का जो एग्ज़ाम हुआ CTET का, अभी जस्ट पहले, इसका भी डिजी लॉकर पे आ गया सर्टिफिकेट, तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर से, कर सकते हैं। और अंत में हमको यही बताना था कि डाउनलोड करने का तरीका क्या होगा, कैसे डाउनलोड करेंगे। कंफ्यूजन जिन बच्चों का भी था, जिन हमारे साथियों का था, जिन भावी शिक्षकों का था, मुझे लगता है कि इस पूरे वीडियो में उनकी सारी समस्या का समाधान मिल गया होगा। अगर कोई और डाउट अगर आपको है किसी भी चीज़ को लेकर के, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, हम आप तक पहुंचने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।